बिहार में एक बार फिर सुनाई दे रहा है जंगल राज का शोर तीन दिन आठ कतल सहम गया बिहार इंजीनियर से लेकर कारोबारी तक परिशान है निशाने पर है विपक्ष जंगल राज पार टू का राग अलाप रहा है निटीश कानून व्यवस्था को लेकर मन्थन में जुटें बिहार में जंगल राज का शोर है अबी कुछ दिन पहले ये सरकार चुनी गई है अब सरकार चुने जाने के बाद बिहार में इंजीनियरों पर लगातार हमले चल रहे हैं सिलसला ठम नहीं रहा है दरबंगा में दो इंजीनियर की हत्या हुई वैशाली में बेक इंजीनियर के हत्या हुई मैं मुजफरपूर में एक कारोबारी की गोली मार कर हत्या कर दिक गई एक के बाद एक वारदातों से बिहार सहम गया है विपक्ष सीधे सरकार पर सवाल उठा रहा है जबकि सरकार बैक फुट पर नजर आ रही जबसे नितीश कुमार ने सता संभाली है तबसे लगातार इस तरह की वारदातों में जाफा देखा गया इसे में विपक्ष को सवाल उठाने का मौका मिल गया बीजेपी आकरामक है सताधारी जेडियू को जबाद देना मुश्किल हो रहा है बिहार में नई सरकार का गठन हुआ नितीश कुमार मुख्यमंतरी है और लालु यादव उनके संभख्षक है लालु यादव की संख्या जादे है बिहार की जंता ने शायद जाने अन जाने में इसे सुईकार किया कि यही मॉडल बिहार की जंता को पसंद है लेकिन फिर भी मानफता के नातेम विहार के मुख्यमंत्री को और विहार की सरकार को आखिर कितने लोगों की बलिदान करनी पड़ेगी सुलोकतंत्र को बचाने के लिए और जिस प्रकार की हत्याय हो रही है बड़ा कहना कठिन है बिहार में हमारी हार बड़ी हार हुई है भाजपा की बड़ी हार हुई है और लालु यादव की जीत हुई है नितीश मार की जीत हुई है लेकिन क्या बिहार की जनता ने इसी जीत के लिए इतनी बड़ी कुरवानी की और इतना बड़ा जीत दिया इस प्रशनों का उत्तर तो बहतर विहार सरकार दे सकती है देखिए जो भी घटनाय हुई है अलके दिनों में काफी दुखद है और सरकार मुस्तेदी से अपराधियों को पकड़ने की ग्रफ्त में लेने की और पकड़े भी गये हैं पता नहीं क्यों इस तरह की घटनाय हुई है आखिर इसके पीछे क्या कोई सियासत है या क्या है सारा चीज जांच से पता चल जाएगा वहीं जेडी उन्हें तक केसी त्यागी भी मान रहे हैं कि ये घटनाय सरकार के लिए बड़ी चुनोती है जो घटनाय बिहार में हुई है वो हमारे लिए चुनोती है मुखमंतरी स्वस्त और अच्छे पुरसासने के लिए जाने जाते हैं कल उन्होंने हाई लेविल की मीटिंग करके आवशक निर्देश दिये हैं लिहाजा हमें उनके नेत्रित में पूरा विस्वास है सीधे रू करेंगे पटना का हमारे समवादाता ब्रजेश इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं ब्रजेश मैं दो वाकिये सामने रखना चाहूंगा उधारन देकर आपके सामने सवाल के साथ एक तो 15 साल 10 साल पहले का बिहार है जब जिसको जंगल लाच कहा जाता था इसके अलावा चुनाओं से ठीक पहले जब यूपी जब बीजेपी और जेडियू दोनों साथ में सरकार चला रहे थे मुझे बहुत अच्छी तरीके से याद है 2011 में मतब 8 साल 10 साल 12 साल 14 साल के बच्चे बोतल में पेटरोल भरके उसमें सुतली लगा करके और फेक रहे थे बाकाइदा ये इस्थितियां बन रही थी अब जिस तरीके के इस्थिति बन रही है उसको किस तरह से देखें क्या कह रहा है बिहार क्या समझ पाया है देखे शेकर निश्चित रूप से जो इस्तिती बिहार में है वो भयावा है और जिस तरीके से घटनाए घट रही है और एक के बाद एक घटनाए घट रही है और रुकने का नाम नहीं ले रही है और बिहार के तमाम जितने भी जिलें हैं वहां से खबरे आ रही हैं चाहे व पुरी नितीश कुमार की सरकार है उसके सर पे पसीने आ गए हैं और जो अपरादी हैं उस साफ मैसेज दे रहे हैं कि वो अब रुखने वाले नहीं हैं और जिस तरीके से दो इंजिनिरों की हत्या होई दरभंगा में और जो परचियां वहाँ पर फिकी गई शेकर वो उस पर अगाज है अनजाम अभी बाकी है यानि ऐसी घटनाएं और भी होने वाली है और इसका असर दिखने भी लगा है शेकर और जितने भी निर्मान जो सड़क निर्मान से लेकर एजेंसियां थी उन्होंने अपना काम रोक रखा है और जिस एजेंसी जो प्राइवेट एजेंस लोग कहते थे कि विकास तो विकास नरेंदर मोधी जो विकास कर रहे हैं वो विकास लोग चाहते थे या फिर नितीश कुमार का जो एक इमेज है विकास पुरुस का वो चाहते थे लोगों ने अपना परणाम नतीजा सामने रखा उन्हें ये भी आपसे जाना चाहूंगा हुआ होता है अब तक नितीश कुमार का जो भरोसा जिस बात कोllen को वह कहते थिदे गा मैं जहरा भाल वो तो ऐसा लग रहाएं कि जाता रहा अधिकारियों पर जो उनका भरोसा था वो भी जाता रहा क्योंकि उन्हों उने नहीं ने हैं उनके गुर्गे यानि इस तरह से सक्रिये हैं की वो गैंग ऑपरेट करने में कोई दिक्कत नहीं है उने सरकार बनने के बाद जो संदेश जमीनी अस्तर पर गया है वो गलत गया है जो बार बार ये कहा जाता था और आपको बता दे कि जहां पर दुसरे जो हर जिलों से हमारे लोगों से बाचीत होती है लोगा कहना है कि जो क्रिमिनल जो इलाके के जो क्रिमिनल थे वो जो अंडरग्राउंड थे वो इस सरकार बनने के बाद आप सड़कों पर दिखाई देने लगे हैं पतलब आप समज सकते हैं कि उनके पास यह मैसेज गया है कि जो सरकार बनी है वो उनकी सरकार है अगर हम कोई कुछ होगा नहीं बलकि वो बचाये जायेंगे तो यह जो सिंदेश गया है वे सरकार के लिए काफी खोतरनाक है और यही वज़ा है कि इस तरह से घटनाये हो ही है दूसरी वज़ाई यह है शेकर जो ट्राइम बढ़ने के पीछे एक कारण यह भी माना जा रहा है कि चुनाओं के बाद जितने पुलिस अधिकारी थे वह लगभग पांस से छे मिने तक उन्होंने काम किया उसके बाद लगातार वह एक के क्रिमनल क्योंकि आपको याद होगा शेकर कि 2005 में जब नितिश्कमार की पहली बार सरकार बनी थी और उन्होंने जो कारवाई की थी लोगों में एक करनुमल बढ़ा था कि अगर हम साथ बजे शाम के बाद सड़क पे उजाते हैं कहीं घूमने जाते हैं तो वापस वो लॉट आएंगे ये एक भरोसा जगा था नितिश्कमार ने जो सरकार बनी थी उसको लेकर और ये भरोसा कहीं न कहीं काफी पहले जो पांस सर रहा वो र लेकिन ये भरोसा फिलहाल जो क्राइम रेट बढ़ा है और जगातार हत्याय हो रही है लूट हो रही है ये इसके बाद खताम हो दिखाए देरा है बहुत शुक्रिया प्रजेश मेरे पास वक्त इतना ही था लेकिन सवाल बहुत सारे हैं इसमें कोई दोराय नहीं अब इन स पार्टू का शोर है तो दिल्ली में और इवेन फॉर्मूले का शोर है यहाँ पे सरकार इसमें उलजी हुई है दिल्ली में और इवेन फॉर्मूले को लागू होने में मैस दो दिन का वक्त बचा है CNG गाडियों को इस नियम से छूट के लिए आज से स्टीकर जारी करने का काम शुरू हो गया है लेकिन जिस तरह से लोगों के लिए स्टीकर की मारा मारी मची है मैनेजमेंट जो है वो पूरी तरह से फेल नज़र आ रहा है राहत कम मुश्किल ज्यादा देख रही है दिल्ली के इंदप्रस्त गैस लिमिटेड स्टीकर तो दे रहा है लेकिन इस स्टीकर को लेकर उसे भी जनता उतनी क्लियरिटी नहीं है जैसे कहां स्टीकर लगाए ज यह जैसे इसका इस्तमाल कहां होगा जिसका सीधा असर वहां स्टीकर लेने वाले जो लोग पहुंच रहे हैं गैस भरवाने वाले जो लोग पहुंच रहे है उन पर पढ़ रहा है अब सवाल यह उड़ता है कि जब इस्टीकर के लिए इतनी आफय तो कैसे लागू होगा नहीं है पर मुला तरीव गाड़ी का मार्सी चेक कर रहे हैं हम अर्थ ट्रेस्टिंग जो कम्प्रेट लगी हुए है कर रहे हैं उसके विए देखकर हम लगा रहे हैं इसके तैज गया हुआ कि जैसे जो पॉलिशन के जो भी चल रहा सिस्टम चल रहा है इसे लगाने के बाद और चल सकती है एवन और एड़ी वन से फ्री हो जाएगा इस्टिकर लगने के बाद बहुत मैं तो गैस भरवाने आय ऑफिश कर लेने आया तो काफी देर लगगी में लेने में मेरा स्टिकर तो मिल गया मगर एक डेड़ गंटा लग गया में को महिंदिल्ली पुलिस कमिशनर बियस बसी ने काए कि पुलिस पूरी तरह से इस फॉर्मूले को लागू करने को तयार है फेक नंबर पर बसी ने कहा कि दोशियों के खलाफ सफ्त कारवाई की जाएगी और अब बात यूपी में मासूमों के साथ बेरुकी क्या इस बार मासूम कंदों पर माग मेला मनाया जाएगा ये सवाल इसलिए उठखड़ा हुआ है क्योंकि संगम किनारे बच्चों से काम लिया जा रहा है कानून काइदे ठेकेदार के ठेंगे पर अफसर आँख मूंदे हुए यूपी के इलाबाद में माग मेले की तैयारियां चल रही है अब हफते भर से भी कम का वक्त बचा है लिहाजा अधूरे काम को पूरा कराने के लिए ठेकेदार मासूम बच्चों से काम ले रहे हैं सस्ती और ज्यादा अतादाद में लेबर के चलते ठेकेदार कानून को ठेंगे पर रख रहे हैं और प्रशासन आख मोंदे हुए मेला छेतर में बच्चों से बेहिचा काम लिया जा रहा है तो यह अफसर कह रहे हैं कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं बड़ा सवाल यह है कि क्या दोशी ठेकेदारों पर कारवाई होगी इलाहबाद में लगने वाले माग मेले में अब बस हफते भर का वक्त बचा है त्रिवेणी की तट पर अगले महिने की पांच तारिक से मेला शुरू हो जाएगा लेकिन अभी भी तैयारियां पूरी नहीं हो पाई है हमने आपको बताया थे कि किस तरह माग मेले की तैयारियां लचर तरीके से चल रही है मीडिया में इस मामने को जोरशोर से उठाने की वज़े से अब प्रशासन की नीन खुली है और उसने तैयारियों को तेज करने के आदेश दिये है प्रशासन के इस फरमान से ठेखेदारों के फेफड़े फूल गए है लहाजा काम पूरा करने के लिए वो कानून काईदों को ठेंगा दिखा रहे है ये देखिए किस तरह मासूम बच्चों से काम लिया जा रहा है मेला क्षेतर में बनने वाली सड़कों के काम में बच्चों से काम लिया जा रहा है इसके दो फाइदे हैं एक तो इफ्रात में लेबर मिल जाती है और दूसरा उन्हें लेबर के कम दाम चुकाने पड़ते हैं। बच्चों की माबाब के लिए भी ये कमाई का मौसम है। उन्हें काइदे कानून से कोई सरोकार नहीं। माबाब अपनी गरीबी की दुहाई देकर बाल श्रम को सही ठहराने में जुटे हैं तो ठेकेदार मौज में जिन्दगी विता रहे हैं। वही मेला प्रशासन का दावा है कि उन्हें इस बात की भनक तक नहीं। अधिकारी कारवाई का भरोसा दिला रहे हैं लेकिन क्या ये मुम्किन है कि इस तरह की घटनाएं उनकी जानकारी के बगएर हो। असल में मामला बेरुखी का है सचाई ये है कि भारत में आज भी बाल श्रम कोई सामाजिक बुराई नहीं है भले ही ये कानूनी अपरात बन गया हो। और इसी के चलते हमारे अधिकारी और निताओं को भी इस बात से कोई खास फरक नहीं पड़ता। अब बड़ा सवाल ये कि क्या इस तरहे देश के कानून की धज्या उणाने की इजाज़त दी जा सकती है। दिनेश सिंग, इलहाबाद, इंडिया 24-7 SL ग्रूप के चेर्मेन डॉक्टर सुभाज चंद्रा को अग्यात शक्स ने उनके परसनल मोबाइल पर फोन कर हिसार ना आने की चेताबनी दी है। अग्यात शक्स ने डॉक्टर चंद्रा को आगाह किया है कि अगर वो हिसार आते हैं तो जान और मान सम्मान से हाथ दो बैठेंगे। इस पूरे प्रक्रण को लेकर डॉक्टर सुभाज चंद्रा के दरफ से हिसार सिटी थाने में एक शिकायत दी गई है। मामले के सम्मंद में हिसार के स्पी एश्वनी शैणवी ने कहा है कि सम्मंद में सिटी थाने में रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है, मामले की च्छानवीन की जा रही है, जाँच में जो भी दोशी मिलेगा उस पर कानूनी कारवाई की जाएगी। इसकी एक कंपलेंट जो कल सिटी हिसार SHO के पास आई है, आलग मेरे पास कोई इस तरह की कंपलेंट नहीं आई है, लेकिन जितना मेरे संग्यान में है, उसके इसाब से उस कंपलेंट की further inquiry के लिए रोजनामचा में जो DDR entry है वगारा, वो कर दी गई है, इसके बारे में भी उनको भी संग्यान में लाया गया है तो इसके उपर legal opinion में एक बार हम opinion भी लेना चाहेंगे तो उसके basis पे जो निकलेगा उसके तहट हम कानूनी करवाई करेंगे इसमें जैसे रोज नामचा में डेरी डेरी रिपोर्ट होती है उसको रेकॉर्ड किया गया है तो उसके basis पे legal opinion लेकर अगली जो कानूनी करवाई है उस पे कीचाहेंगे ललिट शर्मा हमारे साथ जुड़े हुए हमारे समधाता ललिट पुलिस की जाच कहां तक पहुंची है और किस तरह से वो अपनी जाच को आगे बढ़ा रही है जी शेकर फिलाल अगर अगर अभी हम बात करें पुलिस ने इस मामले को लेकर कारवाई करना शुरू कर दिया है फिलाल डी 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 आर कट गई है और उसको लेकर कारवाई जा रही है फिलाल अभी एफ़ या दज नहीं की गई है पुलिस तोर का साफ तोर के यही कहना है कि फिलाल अभी लीगल उपीने लिया जा रहा है आपको बता दें कि एसल ग्रूप के शेरें डॉक्टर सुभाद चंदा रख उनके परसनल मुवाइल पर चार नुर्वबस को हिसार ना आने और उनमान सम्मान खोने के लेकर एक घंपी रीगी तो जिसको लेकर सिती ठाना में डॉक्टर सुभाद चंदा ने एक शिकायत किये फिलाल अगरे भी हम बात करें पुलिस की तप्रीश लगाताज जा ली है जानकारी देने के लिए शुक्रिया दिल को जगजोरने वाली वारदात सामने आई है 36 गड़ के दुर्ग से जहां एक पिता पर अपने दो महिने के बेटे के हत्या का आरोप लगा है मामला गंजपारा बिलदार पारा का है आरोप है कि राकेश ठाकुर नाम के एक शक्स ने नशे में पहले अपने पत्नी से मार पीट की और फिर दो महिने के बेटे की पीट पीट कर हत्या कर दी इसके बाद आरोपी ने बच्चे के शव को सिप्टिक टाइंग के लिए खो दे गए गड़े में दफना दिया गटना को अंजाम देने के बाद से आरोपी फरार है आपके अपने चैनल इंडिया 24-7 की खबर का एक बार फिर बड़ा सार हुआ है इंडिया 24-7 पर खबर दिखाया जाने के बाद देहरादून के नारी निकेतन से करीब 50 संवासनियों को फारिदवार के रोजनाबाद में शिफ्ट किया जाएगा ये काम एक NGO की मदद से किया जाएगा जहां पर इन संवासनियों को रखा जाएगा उसकी क्षमता करीब 60 संवासनियों की है आपको बता दे कि देहरादून के नारी निकेतन में 133 संवासनियां रह रहे हैं जिसमें से 102 मानसिक रूप से विक्षिप्थ हैं वहीं देहरादून से 60 विकास नगर के सेला कुई के मानसिक रूप चिकित साले में बेट की संख्या भी बढ़ा कर 100 की जाएगी अब तक अस्पताल सिर्फ 30 बेट का है फिलाल इस बुलिटन में इतना ही